Hello guys, how are you all? Welcome to the Lawnotes4u channel. आप लोगों ने अक्सर अपने सीनियर से या अपने कोलीग से या कोर्ट में एक वर्ड बार बार सुना होगा, एल आर। जैसे कि एल आर की एप्लीकेशन देनी है या कोई पार्टी सिविल सूट की अगर उसकी डेथ हो गई है तो आप उनसे कहते हैं रिलेटिव्स वगैरह से भी आप इनकी एल आर की एप्लीकेशन, एल आर की लिस्ट है वो लाकर दीजिए ताकि हम वो है सबमिट कर सकें। तो ये एल आर हैं, ये क्या चीज है, इसके रिगार्डिंग cpc में क्या प्रोविजन प्रोवाइड किए गए हैं, ये सारी चीजें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इनका स्कोप क्या है। सबसे पहले हम देखते हैं कि एल आर दो वर्ड हैं, इनका क्या मीनिंग है। यानी कि एल का मतलब लीगल और रिप्रेजेंटेटिव, जो कि किसी पर्सन का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं while the proceeding in the court, उसको हम यहाँ पे एल आर कहते हैं। ये हमें डेफिनेशन है एल आर की, वो section 2 clause 11 of the cpc में दी गई है। तो इस टॉपिक को हम डिटेल में डिस्कस करते हैं with the example of the case law and some diagrams. तो चलिए शुरू करते हैं इसको। अब एल आर की डेफिनेशन के लिए देखते हैं कि एल आर है क्या। कोई भी एक व्यक्ति जो कि रिप्रेजेंट करता है स्टेट, स्टेट किसकी, ऑफ the deceased व्यक्ति, जो कि डिसीज्ड पर्सन है जिसकी डेथ हो चुकी है, उस व्यक्ति की जो भी स्टेट है, चाहे वो घर है, लैंड है या any kind of the other property, उसको अगर वो रिप्रेजेंट करता है तो that person is a legal representative. और उसमें किस किस को इंक्लूड किया जाता है, उसमें इंक्लूड होते हैं एनी पर्सन जो, जो कि इंटरमीडिएट करता है इस स्टेट के साथ में, यानी कि वो यहाँ पर हस्तक्षेप करता है किसी भी तरीके से, कानूनी है, किसी भी तरीके से लाफुली अगर उसका वहां पर है कुछ सिस्टम, तो वो होगा एक तो। और सेकंड पर्सन वो होगा जो कि यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव करेक्टर में सू हो रहा है या सू कर रहा है, तो उस केस में जो पर्सन इस व्यक्ति की डेथ के बाद में जो प्रॉपर्टी है इस व्यक्ति के पास जाएगी, जो कि सू हो रहा था ये इसके पास जानी थी, लेकिन इसके डेथ के बाद में ये इस व्यक्ति पास अगर गई है तो ये व्यक्ति भी यहां पर क्या होगा, legal representative होगा। I hope कि आपको ये डेफिनेशन है इस डायग्राम के थ्रू समझ में आई होगी। सिंपल, अगर हम सिंपल शब्दों में कहें तो जो कोई भी व्यक्ति जो कि कहां पर स्टैंड कर रहा है, किसी व्यक्ति की इंटरेस्ट में, इंटरेस्ट के लिए स्टैंड हो रहा है, उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो उसको हम यहां पर legal representative कहते हैं। इसके अलावा इसमें कौन-कौन इंक्लूड हो सकते हैं, यहाँ पर लीगल हायर्स हैं जो कि आप अक्सर सुनते हैं, वो तो हो ही गए legal representative. उसके अलावा अगर कोई व्यक्ति लीगल अफेयर्स के थ्रू अगर वो सुपरवाइज कर रहा है एक स्टेट को, या कोर्ट किसी को अपॉइंट करती है किसी माइनर के गार्जियन के तौर पर किसी को, या कोई इनकम्पिटेंट पर्सन है उसके गार्जियन के तौर पे, तो उसको भी हम यहाँ पे legal representative कहते हैं। फॉर एग्जांपल कोई एग्जीक्यूटर है, यानी कि उस स्टेट को एग्जीक्यूट करने के लिए अपॉइंट किया गया है, कोई एडमिनिस्टर, एडमिनिस्ट्रेटर है, वो भी यहाँ पर legal representative कहलाया जाएगा। अब देखते हैं इसके स्कोप के बारे में। अगर हम स्कोप की बात करें तो इसमें हमें तीन चार केसेस हैं, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहला केस कौन सा है? Custodian of branches of Banco Nacional Ultramarino versus Nalini Bai Naikoo, 1989 का केस है। तो इस केस में क्या हेल्प किया गया था कि जो डेफिनेशन है legal representative की वो इंक्लूसिव नेचर की है, ठीक है। इसका स्कोप क्या है? वाइड है, यानी कि इसमें हम चीजें इंक्लूड कर सकते हैं। ये ओनली लीगल हायर तक लिमिटेड नहीं है, यानी कि आप कहें कि किसी कोई व्यक्ति की डेथ होगी तो उसके लीगल हायर्स हैं वही legal representative नहीं, वहाँ तक ये डेफिनेशन लिमिटेड नहीं है, ये उससे भी ज्यादा आगे जाती है। ये उन व्यक्तियों को भी इंक्लूड करती है जो कि एक लीगल हायर नहीं है इस डिसीज्ड के, वो भी यहाँ पे इंक्लूड होंगे। फॉर एग्जांपल एग्जीक्यूटर है, कोई एडमिनिस्ट्रेटर है, वो भी यहाँ पे एल होंगे, ठीक है। तो इस केस में ये था इसका स्कोप वाइडन, यानी कि लीगल हायर्स हैं जो इनके अलावा इनको इसमें इंक्लूड किया गया है, जैसे कि कोई एडमिनिस्ट्रेटर है या किसी व्यक्ति को विल के थ्रू कोई प्रॉपर्टी मिली है, चाहे वो पार्टली हो या पूरी मिली हो, तो वो भी यहाँ पे एल होंगे। नेक्स्ट केस आता है Andhra Bank Limited versus R Srinivasan and other, 1962 AIR 232 का ये केस है। इस केस में क्या हेल्ड किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा? ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि जो legal representative है वो क्या है, एक व्यक्ति है जो कि रिप्रेजेंट करता है किसको, स्टेट को, किसकी, ऑफ द डिसीज्ड। ठीक, सिंपल भाषा में कहा गया है। स्टेट का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि वो पूरी की पूरी ही स्टेट को वहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, बल्कि यहाँ पर एक पार्ट है उसका, वो भी हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे प्रॉपर्टी में है, हाउस भी है, लैंड भी है, तो वो एक हाउस को रिप्रेजेंट कर रहा है एज ए लीगलिटी के तौर पे, उसके लिए एक विल की गई है, तो वो भी वहाँ पर लीगल हायर होगा। कोई व्यक्ति उसकी लैंड को ओनली रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो वहाँ पर एल आर होगा उसका। तो इस केस में यहाँ पर सेक्शन जो 211 में जो दी गई है इसकी डेफिनेशन, उसको एक पार्ट के तौर पर भी अगर किसी व्यक्ति की डिसीज की इतनी प्रॉपर्टी है तो उसमें कई उसके एलास हो सकते हैं, इतनी प्रॉपर्टी का अलग हो सकता है, इतनी का अलग, इस, इसका अलग। इंटायर होना नॉट नेसेसरी, यानी कि कंप्लीट एक प्रॉपर्टी का कोई किसी भी तरीके से जरूरी नहीं है। तो ये था इस केस में स्कोप इसका। नेक्स्ट केस आता है Suraj Mani and others versus Kishori Lal, 1976 का केस है।
इस केस में हिमाचल प्रदेश जो हाई कोर्ट है, ऑनरेबल हाई कोर्ट, हिमाचल प्रदेश की जो ऑनरेबल हाई कोर्ट है, उन्होंने क्या हेल्ड किया है कि जो लीगेटी है वो क्या है, एक legal representative है अंडर सेक्शन 211 cpc. तो उन्होंने कहा है कि जो legal representative कंसेप्ट है इस सेक्शन के अंदर वो क्या है, वेरी ब्रॉड, बहुत बड़ा है। ये इंक्लूड करता है उन व्यक्तियों की जो कि मांग कर रहे हैं रिप्रेजेंट करने के लिए डिसीज्ड की जो प्रॉपर्टी है उसको थ्रू दी विल, यानी कि on the basis of the will, उस विल के बेस पे। और वो कह रहे हैं कि वो विल है जो उनके फेवर में है वो एग्जीक्यूट की जाए, तो वैसे व्यक्तियों को भी रिप्रेजेंट है उस स्टेट को करने का राइट है as a L R. Next case आता है Kalu Ram versus Charan Singh and another, 1949 का केस है, जिसमें भी ऑनरेबल राजस्थान हाई कोर्ट ने सेम वही बात की है कि जो लीगल पर्सन है other than the legal heir वो भी यहाँ पर legal representative हो सकते हैं। कोई इंटरमिडल है with the estate of the deceased, उसको भी उसकी स्टेट को, अ, रिप्रेजेंट करने के लिए अलाउ किया जा सकता है for the purpose of the proceeding in the court, यानी कि कोर्ट के बिफोर जब कोई प्रोसीडिंग चल रही है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। तो ये थे हमारे पास तीन चार केसेस जिनमें हमने सेम जैसे डेफिनेशन दी गई है उसी तरीके से कुछ चीजें इसमें एक्सप्लेन की गई हैं, इन केसेस के थ्रू इंटरप्रेट किया गया है कि इनका स्कोप इतना वाइड है। तो ये थे हमारे तीन चार केस लॉज और legal representative की जो डेफिनेशन है अंडर सेक्शन 2 क्लॉज 11 cpc में दी गई है, वो हमने आज डिस्कस की है। आई होप कि आपको जो ये कंसेप्ट है अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर ये कंसेप्ट आपको समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें ताकि उनके भी अगर कोई डाउट है इसके रिगार्डिंग तो वो, अ, जो क्लियर हो सके। अगर कोई डाउट आपको है इसके रिगार्डिंग कुछ और पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में है जो पूछ सकते हैं। And thanks for watching.